I think कि जो क्रिएटिविटी है, एस्थेटिक्स हैं, आर्ट्स हैं, वो एक सोसाइटी की रूह होती है, उसकी ज़िंदगी होती है। और जैसे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हर indvidual की, हर सिटीज़न की भी है टू नर्चर that soul, इसी तरह कलेक्टिव society की भी ज़िम्मेदारी होती है और जो इंस्टीट्यूट्स होते हैं, जो कल्चरल इंस्टीट्यूट्स होते हैं, उनकी भी एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी बनती है। और as new director general of PNCA, Pakistan National Council of the Arts, I think about these things also कि इन ज़िम्मेदारियों को कैसे आगे ले जाना है। और अगर मैं पहली पांच priorities देखूं तो मैं अपने हिसाब से शेयर करती हूँ कि वो पांच priorities क्या होंगी। वैसे तो ये ज़िम्मेदारी कलेक्टिव है, लेकिन institutions have their own role to play. पहली प्रायोरिटी तो मैं समझती हूँ Pakistan National Council of the Arts की ये होनी चाहिए कि पूरे मुल्क को देख के और आर्ट्स और एस्थेटिक्स और क्रिएटिविटी जो है उसका टेस्ट डेवलप करना और उसको परवान चढ़ाना। जैसे एक सूखी मिट्टी होती है तो उस पर पानी का छिड़काव करके उस पर सब्ज़ा उगाने वाला एक रोल है, क्योंकि बहुत सी दफ़ा इंस्टीट्यूशन जो हैं वो बहुत माइक्रो लेवल पे फंस जाते हैं और स्टाफ के मसले और और एक एक इवेंट के इश्यूज़ जो हैं वो ज़्यादा आगे आ जाते हैं। लेकिन मैं समझती हूँ कि एक लार्जर विजन जो है मुल्क का, वो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा कल्चरल इंस्टीट्यूशंस तो है ही नहीं, कुछ सूबों में हैं और नेशनल लेवल पे दो तीन इदारे हैं, और अगर आप अदबियात को भी ले लें तो फिर चंद और इदारे हैं। तो हमें आपस में we have to join our hands और इन इदारों को एक तरह की लीड लेनी चाहिए इस विज़न में कि कैसे इस मुल्क में, चाहे वो क्रिएटिव राइटिंग हो, चाहे वो विजुअल आर्ट्स हों, चाहे परफॉर्मिंग आर्ट्स हों, उनका टेस्ट किस तरह हमने डेवलप करना। दूसरी प्रायोरिटी एक कल्चरल इदारे की जैसा PNCA है, उसकी ये होनी चाहिए कि वो जो डाइवर्सिटी है पाकिस्तान के कल्चर्स की डाइवर्सिटी, हम वैसे भी फेडरेशन है, बहुत सी कल्चरल इकाइयाँ हैं, तो चाहे हमारी मादरी ज़ुबानें हों, चाहे हमारे खाने हों, चाहे हमारी आर्ट्स हों, क्रिएटिव आर्ट्स हों, उनको उजागर करना कि हम कितनी डाइवर्स कौम हैं और इसी डाइवर्सिटी में हमारी यूनिटी है और इसी डाइवर्सिटी में हमारी स्ट्रेंथ। तीसरी प्रायोरिटी मैं समझती हूँ ये है कि जो आर्टिस्ट हैं ख़ुद, चाहे वो विजुअल आर्ट के हों, क्रिएटर्स हों, चाहे स्कल्पचर के हों, चाहे वो परफॉर्मिंग आर्ट्स डांसर्स हों, म्यूजिशंस हों, सिंगर्स हों, मैं समझती हूँ उनके लिए भी इस इंस्टीट्यूट को एक तरह की माँ का रोल प्ले करना चाहिए। इंस्टीट्यूशंस जो हैं उनकी रोज़ी रोटी का पूरी तरह ख्याल तो नहीं रख सकते, लेकिन जो उनकी नर्चरेंस है, उनकी सपोर्ट है, उनके लिए एक नेटवर्क क्रिएट करना, उनकी कोई फ़लाह के लिए काम करना और सबसे ज़्यादा ऐसे मैकेनिज़म्स क्रिएट करने कि उनका लिंक इंटरनेशनल हो, उनका लिंक आपस में हो। आ, हमारे आर्टिस्ट बहुत सी दफ़ा ऑर्फन से रह जाते हैं, जैसे कोई अच्छी फ़िल्म बने तो उसके लिए हमारे पास मैकेनिज्म नहीं होते कि डिस्ट्रीब्यूशन में वो इंटरनेशनली जाए या बहुत से मेलों में वो पार्टिसिपेट करे। इंडिविजुअल्स को अपने पर्सनल कॉन्टैक्ट्स यूज़ करके जाना पड़ता है। तो हमारे हमारे इंस्टीट्यूशंस जो हैं उनको, चाहे वो फिल्म मेकर्स हों चाहे वो आर्टिस्ट हों, उनके लिए ऐसे मैकेनिज़म्स प्रोवाइड करना जिससे उनकी ट्रेनिंग हो सके या वो आगे ट्रेन कर सकें या बाकी की गैलरी से लिंक अप कर सकें। तो एक ये भी रोल है जो बड़ा इम्पोर्टेंट मैं समझती हूँ है। 2010 में जब हमारे यहाँ पूरा सिस्टम जो है वो डिवॉल्व हुआ और सूबाई अथॉरिटीज़ ख़ासतौर पे लेजिस्लेट करने की और बहुत सारे पोर्टफोलियोज़ उनको मुंतकिल हो गए, तो मैं समझती हूँ कि हमारे जैसे इदारे जो नेशनल लेवल पे हैं अभी तक, उनका एक ये बहुत हाई प्रायोरिटी काम ये है कि जो सूबाई लेवल के ऊपर कल्चरल इंस्टीट्यूट्स हैं उनसे लिंक अप करना। तो आ, इस वजह से कि जिसको कहते हैं ना we should not be stepping on anybody's toes, मगर कोलैबोरेशन के साथ हमें एकदम अपना मोमेंटम बिल्ड करना चाहिए। तो हम जो हैं अगर सेंटर में बैठे हैं तो हम सूबों की आवाज़ बन के बैठे हैं, और अगर सूबों के साथ हमने काम करना है तो ऐसे हो कि जैसे उनकी कॉन्सेप्ट्स हम एक नेशनल लेवल के ऊपर इकट्ठे लेकर आएँ। तो कोलैबोरेटिव प्रोग्राम्स हों, एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़ हों, मगर उनके साथ मशावरत, उनके साथ कोलैबोरेशन जो कल्चरल इंस्टीट्यूशंस हैं हमारे, चाहे वो गवर्नमेंट के हों चाहे वो प्राइवेट हों, सिविल सोसाइटी के हों, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। और इसी के साथ ही मैं देखती हूँ कि इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस के साथ भी हमारी जो मशावरत है, हमारे जो पैक्ट्स होते हैं एट्सेट्रा, वो आ, ये इंस्टीट्यूशनल पूरा एक नेटवर्क हमें बनाना है जो है भी, लेकिन इसको बहुत ज़्यादा मजबूत करना। आखिर में मैं ये समझती हूँ कि जो हमारी नौजवान नस्ल तक हमने एक पैगाम पहुँचाना है या हमारे अपने जो हर तरह के सेगमेंट्स हैं सिटीजन्स के, उन तक तो एक पैगाम पहुँचाना है, लेकिन बहुत ज़्यादा ज़रूरत इस बात की कि पाकिस्तान जो है वो अपने कल्चर को, एक इतनी रिच हेरिटेज को इस्तेमाल करके अपने इमेज को वापस दुरुस्त करे। बिकॉज़ बहुत ही मिसअंडरस्टूड मुल्क है हमारा। जितना प्यार, जितनी अफेक्शन, वो वो सारे एलिमेंट्स जो हैं वो पीछे रह जाते हैं और जो हमारा एग्रेशन है और जो हमारे वायलेंट क्राइम्स हैं वो ज़्यादा मशहूर हो जाते हैं। तो मैं समझती हूँ हमें अपना कल्चर जो है उसको इतना प्रमोट करना चाहिए इंटरनेशनली, ताकि हमारा इमेज, मैं ये नहीं कहती कि सॉफ्ट इमेज बने, मैं ये कहती हूँ कि हमारा रियल इमेज बने। और उसमें PNCA जैसे इदारे को बहुत काम करना चाहिए। हमें इंटरनेशनल हम पैक्ट्स करते हैं डिफरेंट ममालिक के साथ, हम वहाँ से इनवाइट करें लोगों को, यहाँ से अपने लोग भेजें, हम अपने आर्टिस्ट को वहाँ बातचीत करने भेजें, अच्छे आर्टिकुलेट भेजें लोग जो हमारे आर्ट्स पे, कल्चर पे, फिल्में, डॉक्यूमेंट्रीज़, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हम कर सकते हैं, उसको पैकेज करें मुख्तलिफ़ ज़बानों में, सिर्फ इंग्लिश में ही नहीं लेकिन बहुत सी ज़बानें हैं जिनमें हम करें और अपने अपने कल्चर को एक्सपोर्ट करें। सो आई होप कि ये जो आखिरी मैंने प्रायोरिटी बताई, ये these are just the prominent ones जो मैं समझती हूँ एक PNCA जैसे इदारे को ज़रूर करनी चाहिए।